होने को है, बस पांच क्लासेस और, और उसके बाद होगा शतक पूरा। क्यों भाई हिंदुस्तानी, बताओ देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का कितना योगदान है? देश की जीडीपी में कितना प्रतिशत योगदान है भैया? क्या बात है, बहुत बढ़िया भाई हिंदुस्तानी। चलिए क्या बात है भैया, एनटीपीसी लेवल टू और जूनियर असिस्टेंट दोनों में बहुत बढ़िया, ले एकदम तहलका ढाई पड़े हो। आठ प्रतिशत से अधिक, कितना दोस्त? आठ प्रतिशत से अधिक इसका राइट आंसर है। अब जरा ध्यान दीजिएगा कि जो हम जीएसडीपी बोलते हैं, जीएसडीपी का मतलब क्या है? जीएसडीपी का मतलब होता है ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्या होता है इसका फुल फॉर्म? ग्रॉस स्टेट, याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ठीक है भैया, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये तो आपको याद रखना ही रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है भैया, अगर आप देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि भैया 2021-22 का जो है ना जीएसडीपी रहा है वो सोलह दशमलव आठ प्रतिशत रहा है। ठीक है, और जो आने वाला वित्तीय वर्ष है उसमें कितना अनुमानित है? उन्नीस प्रतिशत। तो आपको ये दोनों ही डेटा याद करना पड़ेगा कि वित्त, बीता हुआ जो वित्त वर्ष है उसमें सोलह दशमलव आठ प्रतिशत और आने वाले वित्त वर्ष में उन्नीस प्रतिशत अनुमानित है। और बात करते हैं जीडीपी, जो भारत की जो, जो जीडीपी है, भारत की टोटल जो जीडीपी है उसमें, अच्छा जीडीपी का मतलब समझते हैं ना, देखो जीडीपी का मतलब बड़ा सिंपल सा होता है कि जितना खर्चा हुआ और जितना आया, खर्चा प्लस आय, खर्चा प्लस आय। ठीक है, तो खर्चा और आय को, जैसे मान लीजिए खर्चा हो गया पच्चीस रुपया और आया कितना, दस रुपया आया, तो टोटल जीडीपी कितनी हो जाती है? पैंतीस रुपए। आप कहोगे गुरुजी ये तो बड़ा नुकसान है यार, दस रुपया आया, पच्चीस रुपए खर्चा हो गया, जीडीपी पैंतीस रुपए। <coughs> मतलब समझिएगा, मतलब ये सरकारें जो कहती है ना कि जीडीपी इतना बढ़ गया, जीडीपी उतना हो गया, जो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि अरे सरकार ने तो जीडीपी इतना बढ़ा दिया, अरे भैया जीडीपी बढ़ाना बहुत बड़ी तोप बात नहीं होती है। तोप बात यह है, मतलब बड़ी बात यह होती है कि आय अगर ज्यादा हो, खर्चा कम हो तो ठीक है। भाई जाहिर सी बात है, जैसा हम ही आप हैं, अब हम आप दस रुपए कमाए और पच्चीस रुपए खर्चा करें तो पंद्रह रुपए कहां से लाएंगे भाई? ठीक है, तो ये सिंपल सी बात याद रखनी है। तो भारत की जो टोटल जीडीपी है, मान लीजिए भारत की टोटल जीडीपी हंड्रेड है, तो उसमें उत्तर प्रदेश की जीडीपी का योगदान कितना है? आठ परसेंट है, जबकि उत्तर प्रदेश में डबल इंजन वाली सरकार है। वर्ष दो हज़ार बाईस में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई है?
भाई साहब बेरोजगारी दर बताना, मैं आपको बताऊं कि भाई बजट में बताया गया है कि 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में जो बेरोजगारी दर थी वो 14.4 प्रतिशत थी और अब यह घटकर 4.2 प्रतिशत हो गई है। मतलब सरकार ये कहना चाहती है, सरकार ये कहना चाहती है कि जब से हमारी सरकार, भाई 2017 क्यों कह रहे हैं, क्योंकि 2017 के पहले उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार थी, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार कह रही है कि भैया फलाने की सरकार में तो मात्र 2000 है ना कितना था, 14.4 प्रतिशत बेरोजगारी थी, हमारे में तो 4.2 प्रतिशत है। बात समझ रहे हो ना? हाँ, तो ये कहने की बात है, ठीक है, वास्तविकता क्या है ये तो सब जानते हैं। चलिए ध्यान दीजिए, रबी विपणन वर्ष 2023-24 के लिए गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य। देखिए दोस्त, न्यूनतम समर्थन मूल्य की अगर हम बात करते हैं तो आप जानते हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य का मतलब होता है एमएसपी, ठीक है भाई। और एमएसपी किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो आप जानते हैं कि कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सलाह पर, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सलाह पर, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सलाह पर, ठीक है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सलाह पर किसके द्वारा, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति के द्वारा जारी किया जाता है। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति द्वारा जारी किया जाता है, कैबिनेट समिति द्वारा, ठीक है भैया, तो कैबिनेट समिति द्वारा जारी किया जाता है, इस बात का ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए कि कभी पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि एमएसपी किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो जरा ध्यान से समझेंगे कि अगर पूछता है कि एमएसपी कौन जारी करता है, ऑप्शन में अगर आपको ये मिल जाए आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, तब तो यही आंसर होगा। अगर ये ऑप्शन में नहीं है तब आपका राइट आंसर क्या होगा, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, ये राइट आंसर होगा। क्लियर बात है। दूसरी बात ध्यान दीजिएगा कि भैया कृषि लागत एवं मूल्य आयोग ये आंसर होगा तब जब ये ऑप्शन में ना हो, और अगर दोनों ऑप्शन में हो तब, अगर दोनों ऑप्शन में हो तो भी यही आंसर होगा। और ये कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो यहां पर आप देख रहे हैं, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी, ठीक है। और कितनी फसलों के लिए एमएसपी जारी किया जाता है, तो याद रखेंगे 22 फसलों के लिए एमएसपी जारी किया जाता है। गेहूं का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य इस बार जारी किया गया है वो 2125 रुपए है। कितना है दोस्त, 2125 है। जबकि आप यहां पर देखेंगे तो बताया गया है भैया गेहूं का, जौ का, चने का, ये कम से कम दो तीन आपको याद रखने चाहिए। बाकी अगर आप देखेंगे तो मैं आपको धान का भी बता देता हूं कि धान का कितना है भैया, तो धान का कितना जारी किया गया है 2040। तो धान का भी याद रखिएगा। पेपर में ज्यादातर जब भी पूछा जाता है तो या तो धान का पूछा जाता है या तो गेहूं का पूछा जाता है। क्लियर बात है। बाकी आप जानते हैं कि गन्ने का उचित एवं लाभकारी मूल्य जारी किया जाता है, मतलब गन्ने का एमएसपी नहीं जारी किया जाता, उसका एफआरपी जारी किया जाता है, ठीक है। चलिए ये बताइएगा, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना कब प्रारंभ की गई थी? चलिए भैया फटाफट बताइए भाई प्रिंसी, पारियल, खुशी, पूनम, अंगद, सभी का आंसर आना चाहिए ताबड़तोड़ तरीके से। तो अगर आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कन्या सुमंगला योजना लखनऊ से स्टार्ट की गई थी। कहां से? लखनऊ से स्टार्ट की गई थी। एग्जैक्टली अगर आप डेट देखेंगे तो 25 अक्टूबर 2019 को स्टार्ट किया गया था। कब दोस्तों? 25 अक्टूबर 2019 को इसको स्टार्ट किया गया था। मैक्सिमम एक परिवार की कम से कम मैक्सिमम, सॉरी कम से कम नहीं मैक्सिमम, ठीक है भैया, जरा ध्यान दीजिएगा कि एक परिवार की अधिकतम दो बेटी को इसका लाभ मिलेगा, अधिकतम दो बेटी को, ठीक है। मतलब किसी भी बेटी का जन्म होता है तो स्नातक तक छह अलग अलग चरणों में कुल मिलाकर पंद्रह हजार रुपए मिलते हैं, है ना। और ऐसे परिवार को इसका लाभ मिलता है जिसकी वार्षिक आय तीन लाख या उससे कम है, ठीक है, तीन लाख या उससे कम है, मतलब अधिकतम तीन लाख रुपए की आय रखने वाले, अधिकतम तीन लाख रुपए की आय वाले परिवारों को ही इसका लाभ मिलता है और किसी भी परिवार में अधिकतम दो बेटी तक इसका लाभ मिलता है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि बच्ची के जन्म पर दो हजार रुपए, एक वर्ष के पूर्ण होने पर एक हजार रुपए, कक्षा एक में प्रवेश पर दो हजार, कक्षा छह में प्रवेश पर दो हजार, फिर कक्षा नौ में प्रवेश पर तीन हजार और उसके बाद फिर पांच हजार रुपए मिलते हैं, ठीक है। तो ये पूरी लिस्ट है, आप इसको पढ़ सकते हैं। ये बताइए जरा फटाफट, तो सवाल बढ़िया है कि वर्ष 2021 के आंकड़ों के अनुसार, आंकड़ा भले पुराना है लेकिन एकदम शानदार मजेदार चीज है, बात को समझना पड़ेगा कि अगर आप देखेंगे तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो वनावरण है, अगर हम वनावरण की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश का जो वनावरण है वो कितना है पता है? 6.15% है। कितना है? 6.15% है। और अगर हम वृक्षावरण की बात करते हैं, भाई 2021 का रिपोर्ट है लेकिन 2022 में जारी हुआ था ना, जारी कब हुआ था यह रिपोर्ट? 2022 में जारी हुई थी यह रिपोर्ट। इसको कहते हैं Indian state of forest report, जो पहली बार कब जारी की गई थी? पहली रिपोर्ट ऐसी जारी की गई थी वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में। कब जारी की गई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में यह रिपोर्ट जारी की गई थी। अच्छा, अगर हम वृक्षावरण की बात करते हैं तो वृक्षावरण दोस्तों कब आया था? तो वृक्षावरण की बात करेंगे तो यह था भैया एग्जैक्टली 3.0 कितना भैया, जीरो कितना हो जाएगा, जीरो नाइन परसेंट, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखना है। तो वृक्षावरण और वनावरण अलग अलग भी पूछ सकता है, वृक्षावरण और वनावरण अलग अलग भी पूछ सकता है। तो वृक्षावरण कितना है? 3.09%, वनावरण कितना है? 6.15%। क्लियर बात है भैया? चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अच्छा एक बात और आपको बता दें, अगर हम यही भारत के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो भारत के कॉन्टेक्स्ट में क्या स्थिति है? भारत के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम वनावरण की बात करें और वृक्षावरण की बात करें तो वनावरण कितना है? 21.71% है और वृक्षावरण कितना है भैया? तो वृक्षावरण देखेंगे 2.91% है और दोनों को मिलाकर कितना है भैया? 24.62% है। कितना है? 24.62% है। तो ये उत्तर प्रदेश का और ये भारत का दोनों का एक साथ बता दिया, आप कंपेयर करके आराम से पढ़ सकते हैं। यहां पर और भी रिपोर्ट दे रखी है, जैसे आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में न्यूनतम वन प्रतिशत, अधिकतम वन प्रतिशत, ठीक है, तो ये भी यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा जो क्षेत्रफल है, है ना, अगर अधिकतम वन क्षेत्रफल की बात करें तो सोनभद्र में है और पूरे भारत में कहां पर है? मध्य प्रदेश में, ठीक है भैया। चलिए इस सवाल का आंसर दीजिए सभी लोग, ताबड़तोड़ सभी के आंसर आने चाहिए।
क्या है सवाल? वर्ष 2022-23 के बजट अनुमान में उत्तर प्रदेश की कुल ऋणग्रस्तता जीएसडीपी का कितना प्रतिशत है? मतलब यह है कि उत्तर प्रदेश में जो टोटल, उत्तर प्रदेश में जो टोटल जीएसडीपी होता है, क्या होता है? टोटल जो जीएसडीपी होता है, ठीक है, उसमें जीएसडीपी का मतलब तो पता ही कि ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्यों भाई? चलिए ताबड़तोड़ आंसर आने चाहिए। तो ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का कितना प्रतिशत ऋणग्रस्तता है यह आपको बताना है। तो कितना प्रतिशत है? बत्तीस दशमलव पांच प्रतिशत। मतलब अगर हम उत्तर प्रदेश की, भाई आ, कोई भी चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, अगर हम परसेंट की बात करें तो कोई भी चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। तो उत्तर प्रदेश की जो टोटल जीडीपी है उसका बत्तीस दशमलव पांच प्रतिशत, मतलब प्रदेश की टोटल जीएसडीपी का वन थर्ड अगर आप देखेंगे तो क्या है? ऋण है, लोन है, उधारी है। मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब यह है कि प्रदेश सरकार को सबसे पहले इससे निकलने का इंतजाम करना चाहिए, बाकी डबल इंजन अपना चलता रहेगा, वो अलग बात है। चलो ये बताओ, पहले सर्च इंजन, पहला सर्च इंजन जो आर्ची आया था, क्या भैया, है ना, पूरे दुनिया का पहला सर्च इंजन कौन था भाई? कृष्णा, अरविंद, प्रिंसी, अभिनव, ज्योति, बताओ भाई मनु। तो पहला सर्च इंजन दोस्त उन्नीस सौ नवासी में आया था, और इस पहले सर्च इंजन के डेवलप करता कौन थे, किसने डेवलप किया था? तो एलन एमटेज के द्वारा डेवलप किया गया था। अच्छा, वर्ष उन्नीस सौ नवासी में एक चीज और आई थी, वर्ल्ड वाइड वेब। कौन भैया क्या लाया गया था? वर्ल्ड वाइड वेब। और इसको कौन लाया था? तो टिम बर्नर्स ली लाए थे। कौन लाए थे? टिम बर्नर्स ली लाए थे इसको। क्या नाम है इसका? इसको कहते हैं वर्ल्ड वाइड वेब। क्या कहते हैं? वर्ल्ड वाइड वेब कहते हैं। क्लियर बात है। बाकी रही बात जैसे गूगल है, तो गूगल कब आया भाई दोस्त? गूगल आया था वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में, यह भी खूब पूछा जाता है। अमेजन कब आया था? तो अमेजन का भी खूब पूछा जाता है, वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में आया था। फेसबुक कब आया था? तो फेसबुक दो हज़ार चार में आया था। यूट्यूब कब आया था? तो यूट्यूब दो हज़ार पांच में आया था। ठीक है, इंस्टाग्राम कब आया था? अच्छा, इंस्टा सॉरी ट्विटर पहले आया था, तो पहले ट्विटर आया, तो पहले ट्विटर की अगर हम बात करते हैं तो ये दो हज़ार छह में आया था। ठीक है, इसके बाद आपका व्हाट्सएप आया था दो हज़ार नौ में, और उसके बाद इंस्टाग्राम आया था। क्या आया था? इंस्टाग्राम आया था दो हज़ार दस में, और दो हज़ार दस में ही पेटीएम भी आया था। दो हज़ार दस में ही पेटीएम भी आया था। ठीक है, चलो ये बताओ जरा तो, हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन बायोस के संबंध में सही है? बायोस तो आप जानते हैं, कई बार बायोस का फुल फॉर्म सीधे सीधे पूछा गया है, पूछा गया है कि नहीं पूछा गया? क्या बात है अरुण, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, हाँ हाँ, अच्छा बिल्कुल, हाँ कंप्यूटर पढ़ा दे, बिल्कुल भैया, तो वो भी हो जाएगा दोस्त, टेंशन मतलब सब हो जाएगा, एग्जाम तक सब हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप देखेंगे तो ये सब एकदम सही लिखा है, सभी कथन सही है, खास करके इसका फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा। और ये फुल फॉर्म क्या है? बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो basic input out system output system जो लिखा हुआ है, इससे पता चलता है कि ये इनपुट तथा आउटपुट संचालन नियंत्रित करता है। यह कंप्यूटर फर्मवेयर के लिए निर्देश का जो है क्या करता है भैया, समुच्चय है। ठीक है, ये बताओ जरा तो, हाँ बहुत बढ़िया, ये बताओ आपको म्यूचुअल फंड मार्केट बताना है। भाई म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड के बारे में सुना है भैया? हाँ, सभी टिप्पणियां सही है, है ना। म्यूचुअल फंड के बारे में आपने निश्चित रूप से सुना होगा, लोगों को म्यूचुअल फंड में आपने पैसा लगाते देखा होगा। हो सकता है कि आप में से कोई, है ना, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता हो। तो म्यूचुअल फंड है ना is subject to market risk, ये आता है ना, एड आता है कि नहीं, प्रचार आता है कि नहीं यूट्यूब पर, कभी कभी टीवी पर। तो mutual fund is subject to market risk, ठीक है, yes, actually is it it is related to share market दोस्त, ये शेयर मार्केट से रिलेट करता है कहीं ना कहीं। तो म्यूचुअल फंड में जो हम पैसा डालते हैं, म्यूचुअल फंड में जो हम पैसा डालते हैं वो बड़ी-बड़ी कंपनियों के शेयर्स में लगाए जाते हैं और उसी से होने वाले लाभ से हमें आपको लाभ मिलता है। और आप जानते हैं कि जब हम कहते हैं securities and exchange board of, securities and exchange board of India SEBI, which was, which was है ना फाउंडेड इन 1988, ठीक है, बट बाकायदा जो इसकी स्थापना हुई थी संसदीय प्रावधानों से, ठीक है, वो उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। तो ये आपको याद रखना ही है। और सेबी का हेड ऑफिस कहां पर स्थित है दोस्त? मुंबई में स्थित है। कहां पर स्थित है? मुंबई में स्थित है, ठीक है। चलो ये बताओ, हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? Touch pad locator device, microphone output device, monitor output device. अब इसमें से कौन कौन सा युग्म सही नहीं है? ध्यान रहे, सही नहीं है पूछा है, ये नहीं पूछा है कि सही है, है ना, तो उस हिसाब से आपको समझना है। क्यों भाई? हाँ भाई रवि, इधर खा, आ? खा, ये बात तो सही है दोस्त, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है। फिलहाल इसका राइट आंसर क्या है बताए? केवल दो। क्या राइट आंसर है? केवल दो राइट आंसर है, ठीक है भैया। चलिए अब जरा ध्यान दो। हाँ भाई पवन, यहां पर ध्यान दीजिए, ये माइक्रोफोन क्या, अरे यार माइक्रोफोन आउटपुट डिवाइस थोड़ा ना है, माइक्रोफोन तो इनपुट डिवाइस है, इससे इनपुट होता है ना। माइक्रोफोन में अपन ऐसे बोलते हैं ना, तो ऐसे जब बोलते हैं इस तरह से माइक लेकर, तो माइक से बोलते हैं वो माइक्रोफोन ही है एक तरह से। ये जो हमने लगा रखा है, ये जिससे आवाज जा रही है, तो ये भी क्या है, ये भी माइक्रोफोन ही तो है, ठीक है। हाँ ठीक है, तो वही चीज है, ये भी माइक्रोफोन ही है, और स्पीकर होता तो वो आउटपुट डिवाइस हो जाती। ठीक है भाई ज्योति, ये बताओ भाई गौरव, कंप्यूटर तथा कंप्यूटर नेटवर्क आपस में संचार करने के लिए किसके माध्यम का प्रयोग करके सूचना का आदान प्रदान करते हैं? ठीक है भैया, चलिए जरा फटाफट बताइए। तो ये आपको एक कई बार बताया हुआ है हमने, टीसीपी इसको शॉर्टकट में कहते हैं। टीसीपी का मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और कई बार आपको आईपी, ठीक है, हाँ इंटरनेट प्रोटोकॉल भी याद रखना होता है, आईपी। तो टीसीपी या आईपी याद रखेंगे, आईपी मींस इंटरनेट प्रोटोकॉल। ये बताओ भाई अरुण, बताओ भाई अरविंद, इसमें से कौन सा एक तरीका है जिसे अपने ब्राउजर में सेव करने पर अपनी मनपसंद वेबसाइट तक तुरंत पहुंचा जा सकता है? आपने ब्राउ-, आप ब्राउजर का इस्तेमाल करते होंगे, लाइक क्रोम का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर है, या फिर जो भी आप ब्राउजर इस्तेमाल करते हैं, जो भी ब्राउजर इस्तेमाल करते हैं तो आप देखते होंगे कि इस प्रकार से भाई खुला होता है ना, यहां पर आपको एक पट्टी बनी होती है और यहीं पर आप क्या करते हैं भैया, मेंशन करते हैं <coughs> कि हाँ भाई मान लो आपको UPSSSC की वेबसाइट पर जाना है तो आप यहाँ पर UPSSSC है ना, आ, टाइप कर देते हैं, वो गूगल का एक तरह से सर्च इंजन है, है ना, और इस पर जैसे टाइप करते हैं आप उसकी वेबसाइट पर पहुंच जाते हैं। लेकिन आपने कई बार देखा होगा कि इसी के नीचे छोटे छोटे आइकन बने होते हैं, और ये आइकन ऐसे नहीं बनते हैं, जब आप बनाते हैं कोई बुक मार्क आप सेव करते हैं तब वो बनता है। लाइक जैसे मान लीजिए कि आ, कोई कोई भी वेबसाइट हो गई, गूगल ट्रांसलेटर हो गया, व्हाट्सएप हो गया, टेलीग्राम हो गया, तो ऐसा कोई वेब, वेबसाइट है उसको आप यहाँ पिन कर देते हैं। तो एक्चुअली में क्या होता है कि यहीं पर इस तरह से पिन कर देना और डायरेक्ट उस पर क्लिक करके उस वेबसाइट पर चले जाना ही क्या कहलाता है, बुक मार्क कहलाता है। ये बताइए, हाँ, प्राचीन कालीन ऐतिहासिक जीवन, अब देखिए मिलान करना है, बुक्स एक तरफ दी है दूसरी तरफ राइटर्स दे रखे हैं, आराम से बता लेंगे। क्यों भाई परी? देखो जैसे बुद्ध चरित है तो अश्वघोष ने लिखा था, बुद्ध चरित को बौद्धों का रामायण कहते हैं। हर्ष चरित को तो भैया किसने लिखा था भाई, तो हर्ष चरित को लिखने वाले थे बाणभट्ट, बाणभट्ट जो कि हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। विक्रमांक देव चरित को बिल्हण ने लिखा था, ठीक है, तो आराम से बता सकते हैं। अगर आप इन्हीं भाई इन तीनों के बारे में आप सब जानते होंगे, लेकिन बाकी दोनों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। चलिए इतने से करने का प्रयास करते हैं आंसर। तो भैया क्या करना है, तीन तीन से मिलाना है, ए को तीन से मिलाना है, तो ए को तीन से मिलाएंगे तो ये एक ही विकल्प दिख रहा है, बात खत्म हो गई, ठीक है। बी को एक से मिलाना है वहां पर, बिल्कुल ठीक है, समझ रहे हैं, तो आंसर मिल गया, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं। ये बताओ क्लासिकी संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ क्या है, आर्य शब्द का मतलब बताना। देखो आर्य शब्द का क्या मतलब होता है भाई, आर्य शब्द का मतलब अगर आप देखेंगे तो श्रेष्ठ भी होता है, कुलीन भी होता है, और भैया स्वतंत्र भी होता है, ठीक है, होता है कि नहीं होता है, और ये कई बार पूछा गया है। अच्छा वेद शब्द का मतलब बताइएगा जरा, वेद शब्द का मतलब कौन बता रहा है, वेद शब्द का मतलब बताइएगा, कोई सी कौन कहे बता रहा है भैया। वेद शब्द का मतलब क्या होता है पता है, वेद शब्द का मतलब होता है दोस्त ज्ञान। क्या होता है वेद का मतलब, वेद शब्द का मतलब होता है ज्ञान, ठीक है भाई अरुण। ये बताओ वैदिक युगीन सभा याद है, सभा, सभा एवं समितियां, सभा एवं समितियां को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। तो सभा क्या थी, सभा एक्चुअली में मंत्री परिषद थी जो राजा की नियुक्ति है ना और उसकी पदच्युति में मुख्य रूप से हिस्सा लेती थी। तो नियुक्ति और पदच्युति, ये बताओ जरा फटाफट, तो ताबड़तोड़ आंसर आना चाहिए। और हाँ लाइक वाला बटन एकदम दबा डालो और पड़ोसी को भी बुला लो कि यार एक बार लाइक वाला बटन दबा के जाए। निम्नलिखित पर विचार करिए और बताइए। ये बेहद आसान सवाल है, जिसको लगता है ये कठिन सवाल है तो भैया आप आइए आइए आप देखिए, देखते हैं कैसे कठिन है। कुतुब मीनार का निर्माण किसने कराया था, ऐबक ने कराया था, कराया था कि नहीं। अब इसका नाम तुगलकाबाद किला है तो इसका मतलब ये तुगलक वंश के समय में इसका निर्माण हुआ था। किसके समय में, तुगलक वंश के समय में। और ऐबक कौन से वंश का था, ऐबक गुलाम वंश का था, है ना। अभी देखना आप खुद ही आंसर निकल आएगा फटाक से, एकदम टफ सवाल नहीं। तुगलकाबाद तुगलक वंश के समय में बना होगा, कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया मतलब गुलाम वंश के समय में बना होगा। फतेहपुर सिकरी तो अकबर ने बनवाया था, ठीक है, और अकबर क्या था भाई, मुगल था। अभी देखना अभी आराम से क्वेश्चन का आंसर आएगा। लोधी गार्डन लोधी वंश के समय में बना होगा, लोधी वंश के समय में, है कि नहीं। अब मैं आपको एक ट्रिक बताऊं क्या भैया, याद होगा आपकी, आपको याद होगा गुड़ खा के तसले में, गुड़ खा के तसले में, ये ट्रिक याद है कि नहीं। तो गुड़ खा के तसले में, इस ट्रिक का फायदा क्या है भाई, इस ट्रिक का फायदा यह है कि गुड़ से हो जाता है गुलाम वंश, पहले गुलाम वंश आया, उसके बाद ख से हो जाता है खिलजी वंश, उसके बाद खिलजी वंश आया, उसके बाद क्या हो जाता है भैया त से तुगलक वंश, उसके बाद तुगलक वंश आया, समझ रहे हैं, उसके बाद स से हो जाता है सैयद वंश, उसके बाद सैयद वंश आया, फिर ल से हो जाता है लोधी वंश, फिर लोधी वंश आया, फिर म से हो जाता है मुगल वंश। आप देखो सीक्वेंस हो गया गुड़ खाके तसले में, तो गुड़ से गुलाम वंश, खाके से खिलजी, त से तुगलक, स से सैयद, ल से लोधी, म से मुगल। अब उसी में फिट कर लो, आंसर आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा तीन एक दो चार, बात खत्म। कहां कठिन सवाल था, है ना, कहां कठिन सवाल था दोस्त, ये बताओ। खुसरो किस बादशाह का पुत्र था? खुसरो को नहीं जानते हैं, अरे खुर्रम को जानते हैं, खुर्रम को भी नहीं जानते हैं। अरे खुर्रम, खुर्रम दरअसल में शाहजहां का वास्तविक नाम था, खुर्रम जो है शाहजहां का वास्तविक नाम था। खुसरो कौन था? खुसरो जो है इसका बड़ा भाई था, खुसरो जो है इसका बड़ा भाई था। इसका मतलब ये है कि किसका पुत्र था ये? जहांगीर का। बहुत बढ़िया भाई अरविंद, शानदार, बहुत कम लोगों का सही आंसर आया, बहुत बढ़िया भाई अरुण। तो देखो, अरे यार शाहजहां का बड़ा भाई था, शाहजहां का बेटा नहीं था, शाहजहां का बड़ा भाई था। शाहजहां का वास्तविक नाम खुर्रम था। खुसरो बाग नहीं जानते हो? अरे प्रयागराज में तो है खुसरो बाग, प्रयागराज में है ना खुसरो बाग, वही बात है। चलो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को रौंदने वाला कौन था? तो किसने रौंदा था? ना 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 ना, अभी तक मैक्सिमम जवाब गलत आए हैं। औवा के ठाकुर कुशल सिंह ने रौंद डाला था अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को। बहुत बड़ी बात है। ये बताओ जरा, युगांतर पार्टी का नेतृत्व, देखो युगांतर पार्टी कह रहा है, युगांतर पार्टी की स्थापना 1906 में कहां पर हुई थी? कलकत्ता में हुई थी। कहां पर हुई थी? कलकत्ता में हुई थी, ठीक है। किसके द्वारा? जतिन नाथ मुखर्जी के द्वारा। बहुत बढ़िया भैया वो सब। लेकिन अगर आपसे कहा जाता है क्या, अगर आपसे युगांतर पत्रिका कहा जाता तो युगांतर पत्रिका के संस्थापक कौन थे? तब आप बताते बारिंद्र घोष। खैर है ना, बारिंद्र घोष याद रखिएगा, ठीक है, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। तो युगांतर पत्रिका पूछेगा तो बारिंद्र घोष, युगांतर पार्टी पूछेगा तो जतिन नाथ मुखर्जी, 1906 कलकत्ता। वैसे 1906 कलकत्ता में, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन भी तो हुआ था, 1906 में ही अधिवेशन हुआ था। और इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। और इसी अधिवेशन में क्या हुआ था भाई, इसी अधिवेशन में अगर आपको याद हो तो भैया स्वराज का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। और याद करिए 1906 में और क्या हुआ था, मुस्लिम लीग की भी तो स्थापना हुई थी, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी ढाका में, 1906 में ही तो हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना, है कि नहीं? चलिए अगले सवाल की तरफ। ये बताओ फिर, सरकार की विनिवेश रणनीति के तहत किस कंपनी का आईपीओ, आईपीओ मतलब हाँ एकदम बिल्कुल इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो पहले मैं आईपीओ का फुल फॉर्म बता दूं, इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, initial public offering, initial public offering इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग इसका फुल फॉर्म होता है। बात समझ रहे हैं? अच्छा, दूसरी बात क्या है? दूसरी बात यह है कि ये जो 2022, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं 2022 में लॉन्च हुआ, तो किसका? एलआईसी का। एलआईसी आप जानते हैं life insurance corporation of India उन्नीस सौ छप्पन में स्थापना हुई और मुंबई में इसका हेड ऑफिस है। कहां पर? जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी इसकी टैगलाइन है, जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी। आईपीओ क्या होता है? आईपीओ का मतलब होता है, जैसे एलआईसी ने क्या किया, जैसे मान लीजिए कोई भी कंपनी है, उसके पास 100 परसेंट का अपना, किसी भी कंपनी के पास अपना 100 परसेंट का शेयर होता है, तो 100 में से उसने क्या किया, 20 रुपए को, 100 में से 20 को क्या किया है ना, मान लीजिए 100 रुपए की उसकी क्या है टोटल कैपिटल है, तो टोटल मान लीजिए उसकी पूंजी कितनी है, 100 है, ठीक है, तो 100 में से उसने क्या किया, 20 रुपए को है ना 100 शेयर में बांट दिया, 100 शेयर में बांट दिया और उसको पब्लिक को बेच दिया, ठीक है, इसी को कहते हैं क्या, डिसइन्वेस्टमेंट, ठीक है भैया। तो ये एक तरह से चीजें जरूरी है जानना, ये बताओ जरा। हाँ भैया, हाँ मार्केट में ऑफर <laughs> हाँ बिल्कुल, आईपीओ आने का, एलआईसी के आईपीओ मतलब आने का मतलब हो गया, एलआईसी के आईपीओ आने का मतलब क्या हो गया कि एलआईसी शेयर मार्केट में लिस्टेड हो गई, है ना, एलआईसी शेयर मार्केट में क्या हो गई, लिस्टेड हो गई। चलिए ये बताइए भैया, हाँ बिल्कुल, चलो बताओ भैया। हाँ भाई मोहित, लूट लिया। भारत का पहला बजट किसने पेश किया था भाई? बिल्कुल आपको याद है, बिल्कुल मैक्सिमम लोगों का सही आंसर आ रहा है, बहुत जबरदस्त। और याद करो कि 1860 में, 1860 में ये पहला बजट है ना पेश किया गया था भाई कपिल। और जेम्स विल्सन की बात करें तो ये कौन था भाई? व्यापारी था, ब्रिटिश व्यापारी था। और ये पेश कहां हुआ था बजट? ब्रिटिश पार्लियामेंट में। बहुत भैया नाइंसाफी थी, ब्रिटिश पार्लियामेंट में ये बजट पेश हुआ था। मतलब आप सोच के देखिए कि भारत का बजट ब्रिटेन की पार्लियामेंट में पेश हुआ 1860 में, किसके द्वारा? जेम्स विल्सन के द्वारा। गजब है भैया, गजब है, गजब है। अच्छा मतलब तुम कहोगे हम तुम्हें पटवारी बना देंगे, है ना, फालतू कमेंट नहीं, पढ़ाई पे फोकस करो, नहीं तो ब्लॉक कर देंगे, पटवारी कहीं और बनना पड़ेगा फिर यहां से, है ना, जाकर कहीं और बनना पड़ेगा। एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है भैया? चलो जरा फटाफट बताओ। ठीक है, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज, तो देखो ऐसा है, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज बीएसई है। बहुत बढ़िया भाई सुशील। और बीएसई की बात करें मतलब क्या हो जाता है इसका फुल फॉर्म भाई? तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। क्या हो जाता है भैया? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज इसका फुल फॉर्म हो जाता है, समझ रहे हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसकी स्थापना हुई थी 1875 में, ठीक है। एनएसई की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये भी मुंबई में ही स्थित है, ठीक है, मुंबई में ही स्थित है और उन्नीस सौ बानवे में स्थापित हुआ था। क्लियर बात है? चलो ये बताओ जरा फटाफट। तो हाँ, आपको बताना है भारत की, है ना, क्या बताना है आपको? भारत की बीएसई है, याद रखना बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। तुम्हें बहुत मजा आ रही। चलो, भारत की दक्षिणतम पर्वतमाला कौन सी है भाई? भारत की दक्षिणतम पर्वतमाला कौन सी है भैया, है ना? <clears throat> बिल्कुल भैया सब वो तो पुराना रिकॉर्ड है ना कि इलेक्शन के पहले आती है तो क्यों नहीं आएगी।
हाँ बहुत बढ़िया, शानदार। राइट आंसर क्या है? कार्डमम पहाड़ी। कैसे पता चलेगा? तो देखो ऐसा है, वैसे तो आप यहाँ स्क्रीन पर देखिएगा तो ये क्या है, ये देखिए ये नीलगिरी लिखा हुआ है, और नीलगिरी पहाड़ी कहां पर है? नीलगिरी यहां पर है, ठीक है। ये देखिए क्या लिखा है, अन्नामलाई लिखा हुआ है। अन्नामलाई कहां पर है? यहां पर अन्नामलाई है, ठीक है, अन्नामलाई यहां पर है कुल मिलाकर, ठीक है, अन्नामलाई ये है, ठीक है। इसी प्रकार से ये देखिए क्या लिखा है, कार्डमम। कार्डमम कहां पर है? यहां पर कार्डमम है, ठीक है, केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर पर एक तरह से। तो कार्डमम की पहाड़ियों को हम और क्या कह सकते हैं? इलायची की पहाड़ियां भी कह सकते हैं। इसको और क्या कह सकते हैं? इलायची की पहाड़ियां भी कह सकते हैं, ठीक है। बाकी नल्ला मल्ला की बात करें तो वो तो आंध्रा में है, ठीक है भैया, तो बिल्कुल याद रखना है, है ना। चलो अन्नामलाई भी केरला में है। और रही बात नीलगिरी की, तो नीलगिरी तो तीन राज्यों में है, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक तीनों में फैला हुआ है। ये बताओ भैया, हाँ चलो फटाफट बताओ था, हा? सबसे बड़ी नहीं पूछा था, नहीं सबसे बड़ी नहीं पूछा था, सबसे दक्षिणतम पूछा था। ये बताओ जरा फटाफट, सभी के आंसर आने चाहिए ताबड़तोड़ अंदाज, ठीक है। तो आपको बताना है हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषता, हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषता बताना है, और सभी के आंसर आने चाहिए जबरदस्त तरीके से। क्या होना चाहिए भैया? सभी के आंसर आने चाहिए, ठीक है। चलो हाँ भैया, चलो फटाफट बताओ क्या लग रहा है, क्या आंसर होना चाहिए। हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषता क्या है? भाई उनमें पानी लगातार बहता रहता है। हाँ सदा नीरा होती है ना, बारह मासी होती है। क्या या तो आप कहेंगे सदा नीरा हो सकती है, या तो आप कह सकते हैं बारह मासी होती है। क्यों? क्योंकि दरअसल में इनका उद्गम कहां होता है? इनका उद्गम होता है ग्लेशियर से। किससे होता है? ग्लेशियर से। और ग्लेशियर क्या होता है? पिघलता रहता है और पानी उसमें बना रहता है। तो ये माना बरसात के पानी पर डिपेंडेंसी इनकी नहीं होती है, इसीलिए इनमें पानी लगातार बना रहता है। ये बताओ, शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर। भाई जब हम कहते हैं शून्य अंश अक्षांश, इसका मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं? हम भूमध्य रेखा की बात कर रहे हैं, भूमध्य रेखा की बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं। इसी प्रकार से जब हम कहते हैं शून्य अंश देशांतर, तो इसका मतलब हम ग्रीनविच रेखा की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं भैया? ग्रीनविच रेखा की बात कर रहे हैं। और ग्रीनविच रेखा का मतलब हो गया कि अंतरराष्ट्रीय मानक समय रेखा। क्या? अंतरराष्ट्रीय मानक समय कहां मिलती है भैया? आपस में अटलांटिक महासागर में मिलती है। इससे भी देख सकते हैं आप। देखिए जैसे आप समझिएगा कि ये देखिए क्या है, ये जीरो डिग्री क्या है, ये भूमध्य रेखा, ये जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, ठीक है। अच्छा ये क्या है, ये है ग्रीनविच रेखा, ये ग्रीनविच रेखा है। ये दोनों आपस में जहां मिल रही हैं, ये क्या है, ये आखिर है तो अटलांटिक महासागर ही। ये कौन सा महासागर है? ये अटलांटिक महासागर है ना। क्यों ये अटलांटिक महासागर है? क्योंकि यहां पर आप देखेंगे तो ये साउथ अमेरिका है, ठीक है, और ये क्या है, ये अफ्रीका है, ये अफ्रीका है, ठीक है, और ये क्या है, ये यूरोप है, समझ रहे हैं। ये क्या है, ये नॉर्थ अमेरिका है, समझिएगा, ठीक है। तो ये चीज है, ये अलग लेवल का थोड़ा सा सवाल था। ये बताओ भैया, सभी के आंसर आने चाहिए ताबड़तोड़ तरीके से, और इसका आंसर तो शानदार होना चाहिए। याद करिए, अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि सर्वाधिक लवणता कहां पाई जाती है तो आप क्या बताते हैं? सर्वाधिक लवणता में आप पहले नंबर पर किसको रखते हैं? वान झील को रखते हैं। किसको भैया? वान झील। वान झील कहां पर स्थित है दोस्त? तो तुर्की में स्थित है। कहां पर? तुर्की में है। अच्छा, दूसरे नंबर पर कौन सी है? मृत सागर है। और मृत सागर कहां पर स्थित है? जॉर्डन में स्थित है। कहां पर स्थित है? जॉर्डन में। तो जो भी विकल्प में रहता है उसी हिसाब से हम आंसर बता देते हैं। ठीक है भैया, तो अगर मान लीजिए सबसे सबसे लमड़ी पूछता है तो वान झील है तो ठीक है, नहीं तो मृत सागर आंसर होता है। अब ये बताओ, जी हाँ, सभी का आंसर आना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप है? द्वीपीय महाद्वीप मतलब यह है कि कौन सा एक महाद्वीप है जो देखने में द्वीप जैसा है। तो आराम से आंसर बता लोगे, क्योंकि वैसे तो आप जानते हो कि दुनिया का सबसे बड़ा जो द्वीप है, है ना, लार्जेस्ट द्वीप अगर पूछा जाए तो ये है। फिलहाल इसका राइट आंसर क्या है? ऑस्ट्रेलिया है। अब आप जरा देखिएगा ये क्या है, ये दोस्तों नॉर्थ अमेरिका है, ठीक है, ये नॉर्थ अमेरिका है। ये क्या है? ये साउथ अमेरिका है, है कि नहीं? ये क्या है? ये अफ्रीका है। ये क्या है? अफ्रीका है। ये क्या है? ये यूरोप है। ये क्या है? ये एशिया है। ये क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया है। समझ रहे हैं? अब जरा ध्यान दीजिएगा, जैसे ये नॉर्थ अमेरिका है तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं नई दुनिया। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं नई दुनिया, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं जैव विविधता का घर। क्या कहते हैं इसको? जैव विविधता का घर कह सकते हैं। क्या कहते हैं इसको? जैव विविधता का घर कह सकते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? तो इसको भैया अंध महाद्वीप कहा जाता है, अंध महाद्वीप कहा जाता है, अंध महाद्वीप कह सकते हैं इसको, ठीक है। यूरोप को क्या कहा जाता है? प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है। एशिया को क्या कहते हैं? सभ्यताओं का पालना कहा जाता है, सभ्यताओं का पालना कहा जाता है, सभ्यताओं का पालना कहा जाता है, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं द्वीपीय महाद्वीप। क्या कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। और यहां पर क्या है? अंटार्कटिका, इसको श्वेत महाद्वीप कहते हैं। श्वेत महाद्वीप किसे कहते हैं या विज्ञान को समर्पित महाद्वीप किसे कहते हैं? तो अंटार्कटिका को श्वेत महाद्वीप कहते हैं, ठीक है भैया। चलिए आगे देखा जाए, ठीक, ये रहा अगला सवाल। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य सुरक्षा कवच क्या है? कौन बता रहा है भैया? सभी के आंसर आने चाहिए। हाँ, प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को, लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस कहते हैं, कंगारुओं का देश कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को, सांपों का देश ब्राजील को कहते हैं। ऐसे बहुत सारे तथ्य हैं, ठीक है भाई पवन। चलो भाई राहुल बताओ भाई औसम। अरे वाह शानदार। तो डब्ल्यूटीओ, अगर आप डब्ल्यूटीओ की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है world trade organisation, world trade organisation. अगर हम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी कब? 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को स्थापना हुई थी। इसका एक सौ चौसठवां सदस्य कौन है? तो अफगानिस्तान इसका एक सौ चौसठवां सदस्य है, ठीक है। और इसका हेड ऑफिस कहां पर स्थित है? जिनेवा में इसका हेड ऑफिस स्थित है। और इसकी अध्यक्ष कौन है भैया? तो नागोजी ओकोंजो हिवेला, है ना। कौन है भैया? नागोजी, अलग गजब सा नाम है, नागोजी ओकोंजो, नागोजी ओकोंजो इवेला, ठीक है, नागोजी ओकोंजो इवेला, ठीक है, कहां से है ये? नाइजीरिया से बिलोंग करती हैं। कहां से भैया? नाइजीरिया से बिलोंग करती हैं। क्लियर बात है भाई? हाँ, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, ठीक है। अच्छा, इसको आप देखेंगे ना तो शुरू में गैट कहा जाता था, ठीक है, हाँ, general agreement on tariff and trade, जो 1947 में साइन हुआ था और 1948 में लागू हुआ था। तो वो जो गैट था ना वही कन्वर्ट होकर किसमें बदल गया है? डब्ल्यूटीओ में। बाकी आईएमएफ आप जानते हैं, आईएमएफ और विश्व बैंक दोनों ही वाशिंगटन में स्थित है और दोनों को जुड़वा बहन कहा जाता है। क्यों भैया? चलो जरा ताबड़ ताबड़तोड़ आंसर दो ललित, फालतू बात नहीं, फालतू फालतू बात नहीं, सीधा सीधा पढ़ाई लिखाई करो, ठीक है, इधर उधर की बातें हमको पसंद नहीं, तुम जानते हो, नहीं ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है। ये बताओ, विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है? हाँ, विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है भैया? ठीक है भैया, हाँ बहुत बढ़िया, उसका निकल जाएगा, तुम्हारा नहीं निकलेगा भैया सुशील, ठीक है। हाँ, जिस हिसाब से तुम्हारे दिख रहे हैं चाल चलन, तुम अपने फोकस करो, तुम्हारी वाली का है तो वो सबको काहे बता रहे हो, हैं? <laughs> हाँ, उसके उसकी तुम्हारी वाली का है तो अगर उसका सिलेक्शन नहीं भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई ना कोई उसके लिए होगा ही, मेहनत करके कमा खा के जीवन चला लेगा। तुम अपना सोचो कि घर वाले फिर क्या करेंगे तुम्हारे। फिर विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है भैया? तो व्यक्ति एवं राज्य दोनों के हितों की रक्षा करता है, व्यक्ति एवं राज्य दोनों के हितों की रक्षा करता है, ठीक है भैया। चलो फटाफट बताओ भैया। हाँ भैया ललित बताओ, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत की गई थी भैया? चलो ताबड़तोड़ आंसर आना चाहिए। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना, अरे यार याद करो, यंग हिल्टन कमीशन की सिफारिश पर स्थापना हुई थी कि नहीं? Young Hilton commission, Young Hilton commission की सलाह पर, यंग हिल्टन कमीशन की सलाह पर स्थापना हुई थी, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। और 1934 के एक्ट के तहत स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। वो अलग बात है कि अगर हम राष्ट्रीयकरण की बात करते हैं तो भैया राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्त कब? 1 जनवरी को। कब हुआ था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। हुआ था ना 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। भाई सीडी देशमुख पहले गवर्नर थे, वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं। और आप जानते हैं कि आरबीआई ने 1948 तक बर्मा के केंद्रीय बैंक के रूप में भी काम किया था। ये बताइए, किसी देश की श्रम शक्ति जो होती है वो कै, उसको कहां से गिना जाता है? किसी देश की श्रम शक्ति को आप कैसे गिनते हैं? किसी देश की श्रम शक्ति को आप कैसे गिनते हैं ये बताइए। देखिए अभी हाल ही में रिपोर्ट आई तो उसमें बताया गया कि 15 है ना, हाल ही में एक रिपोर्ट आई कि 15 से 65, हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो देखिए 15 से 65 वर्ष, हाल ही में जो United Nation United Nation Organisation UN report जो आई है, हाल ही में जो यूएन यूएनओ की रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि इंडिया की जो आबादी है वो चाइना से 29 लाख ज्यादा हो चुकी है और इंडिया जो है पूरी दुनिया में सबसे नंबर एक पर पहुंच चुका है भैया, ठीक है भैया, नंबर एक पर पहुंच चुका है। तो उसी में यह बताया गया कि 15 से लेकर पैंसठ वर्ष की उम्र के जो लोग हैं उनकी आबादी भारत में अड़सठ प्रतिशत है, ठीक है। तो इंडिया में अगर इंडिया में बात करते हैं, इंडिया की आबादी में बात करें तो इंडिया की आबादी में 15 से पैंसठ वर्ष की उम्र सीमा के लोग कितने हैं? अड़सठ प्रतिशत। और इसीलिए कहते हैं कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा युवा आबादी वाला देश है, भारत दुनिया का सबसे ज्यादा युवा आबादी वाला देश है। इस सवाल का आंसर कैसे दोगे?
इसके लिए एक ट्रिक बताई थी ना कि हमारे प्रभु शपथ लो गणेश की, हमारे प्रभु शपथ लो गणेश की, ये ट्रिक बताई थी ना, हमारे प्रभु शपथ लो गणेश की, ठीक है। और इस ट्रिक से फायदा क्या है? इस ट्रिक से फायदा है कि हमारे से हो गया हम भारत के लोग, क्या हो जाता है भैया? हम भारत के लोग, क्या हो जाता है? हम भारत के लोग। इसी प्रकार से प्रभु से क्या हो जाता है? प्रभुत्व संपन्न, क्या हो जाता है? प्रभुत्व संपन्न हो जाता है, ठीक है, प्रभुत्व संपन्न। स से क्या हो जाता है? समाजवादी हो जाता है, क्या? समाजवादी हो जाता है। पद से क्या हो जाता है? पंथ निरपेक्ष हो जाता है, क्या? पंथ निरपेक्ष हो जाता है। लो से क्या हो जाता है? लोकतंत्र हो जाता है, क्या? लोकतंत्र हो जाता है। गणेश से क्या हो जाता है? गणतंत्र हो जाता है, क्या? गणतंत्र। समझ रहे हो? तो इसमें आप देखोगे कि सबसे पहले क्या आएगा, तो इस प्रकार से जब इसका राइट आंसर निकालोगे तो आप कौन से आंसर पर पहुंचोगे? तीन एक चार दो पर। अरे वाह, बहुत बढ़िया भाई, शानदार भाई प्रिंस, एकदम सही आंसर दिया है। हाँ हाँ, ये रहा अगला सवाल, एकदम शानदार वाला। हाँ अच्छा भाई मोहित, ये बताओ भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या मतलब है दोस्त? भारत एक गणतंत्र है, इसका मतलब आपको बताना है। चलिए कौन बता रहा है इसका मतलब भाई? गौरव बताओ भाई, पारियल, हिमांशु। भारत एक गणतंत्र है, ठीक है। भारत एक गणतंत्र कब बना भाई? 26 जनवरी 1950 को जब भारत का संविधान लागू हुआ, ठीक है, तब भारत एक गणतंत्र बना। तो सभी मामलों में अधिकार जनता के पास है? नहीं, ये वाला भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, और दूसरा इसका एक मतलब यह है कि भारत का राष्ट्राध्यक्ष, इसका एक मतलब यह भी है, भारत एक गणतंत्र है, इसका एक मतलब यह तो है ही है कि वंशानुगत शासन नहीं है, दूसरा मतलब है कि भारत का राष्ट्राध्यक्ष, और भारत का राष्ट्राध्यक्ष कौन होता है? भारत का राष्ट्राध्यक्ष अर्थात राष्ट्रपति। कौन? राष्ट्रपति। क्या होता है? राष्ट्रपति चुना जाता है, चुना जाता है, बात समझ रहे हैं, चुना जाता है, ठीक है। तो कभी-कभी ये भी ऑप्शन में होता है, तो याद रखिएगा। ये बताइए संविधान का कौन सा संशोधन एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए, है ना भैया? चलो भैया सुशील का टाटा बाय बाय कर लिया जाए, क्योंकि ऐसे लोग बिल्कुल हमें पसंद नहीं। चले हाँ ठीक, चलिए ये बताइए फटाफट, एकदम बिल्कुल नहीं, एकदम टेंशन मत लीजिए, जो आप लोगों को डिस्टर्ब करेगा उसको तुरंत टाटा बाय बाय कर लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ केवल वैसे लोग चाहिए जो सिलेक्शन दे सकते हैं, आलतू फालतू बकवास करने वाले नहीं, ठीक है। हाँ ठीक है, चलिए। अब वो कहते हैं ना, बड़ी अच्छी बात किसी ने कही है, है ना, बड़ी अच्छी बात किसी ने कही है, जाने दो, अच्छा ज्यादा हो जाएगा अभी नहीं कहेंगे, मन में ही रहने देते हैं। संविधान का कौन सा संशोधन एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त करने का अधिकार देता है? बताओ जरा फटाफट, है ना, कौन देता है भैया? सातवां संविधान संशोधन कब हुआ था दोस्त? वर्ष 1956 में हुआ था। कब हुआ था? सातवां संविधान संशोधन वर्ष 1956 में हुआ था। सातवें संविधान संशोधन 1956 से दो चीजें मुख्य रूप से रिलेटेड है। एक तो इस संविधान संशोधन ने यह तो कहा ही कहा कि भैया दो या दो से अधिक राज्य के लिए एक ही राज्यपाल हो सकता है, दो या दो से अधिक राज्य का एक ही राज्यपाल हो सकता है।
इसी में यह भी कहा गया कि दो या दो से अधिक राज्य की एक ही हाईकोर्ट भी हो सकती है। जी हाँ, तो जिस प्रकार से दो या दो से अधिक राज्य का एक राज्यपाल हो सकता है, वैसे ही दो या दो से अधिक राज्य का एक ही हाईकोर्ट हो सकती है। अब इस बात का भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है भैया। हाँ, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि जब कोई व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्य का राज्यपाल होगा तो उसको वेतन उन राज्यों में उसी अनुपात में बांटा जाएगा जो राष्ट्रपति के द्वारा अवधारित किया जाए, ठीक है। <laughs> नहीं नहीं, जो आ रहा था ना, अभी बोल देंगे ज्यादा हो जाएगा। चलो ये बताओ, पंचायत समिति के सदस्य, क्या बताएं, कभी कभी गुस्सा आ जाती, क्यों भैया? नहीं नहीं, वेतन एक ही स्टेट का नहीं, मतलब कहने का दोनों, हाँ वेतन तो उतना ही मिलेगा जितना एक राज्यपाल को मिलता है, लेकिन दोनों राज्य उसी अनुपात में देंगे जो राष्ट्रपति के द्वारा अवधारित किया जाएगा, ठीक है भैया। <laughs> ये बताओ, पंचायत समिति के सदस्य किसके द्वारा भैया चुने जाते हैं? तो जाहिर सी बात है कि भैया पंचायत के सदस्य है ना, पंचायत के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। ये कौन सा ऑप्शन दे दिया यार, ठीक है। तो चलो इसका राइट आंसर क्या आ रहा है? जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, मतलब वही ग्राम सभा, वही मतलब ग्राम सभा, नहीं बी नहीं, ए आंसर होगा, ठीक है। तो जनता द्वारा चुने जाते हैं, प्रधान भी तो जनता के द्वारा चुना जाता है, तो जो पंचायत समिति के सदस्य होते हैं वो भी जो है है ना, उसी के द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। चलिए, रियो डी जेनेरियो, अरे पंचायत समिति का मतलब क्या समझे भाई? ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत होती है, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति होती है ना, तो पंचायत समिति के सदस्य का मतलब बीडीसी हुआ, तो बीडीसी का चुनाव में आप लोग वोट नहीं देते हैं? देते हैं ना, वही तो पूछा था। रियो डी जेनेरियो में संपन्न अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन क्या था भाई? रियो डी जेनेरियो में, रियो डी जेनेरियो कहां पर है? ब्राजील में स्थित है। कहां पर? ब्राजील में है, ठीक है। और इसको हम लोग पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं, कहते हैं कि नहीं कहते हैं? पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं इसको, ठीक है। क्या कहते हैं भैया? पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था, था कि नहीं था? बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात है, और ये उन्नीस सौ बानवे की बात है, तो एकदम याद रखना है। और हम ये कह सकते हैं कि ये सतत विकास पर पहला सम्मेलन था, यह सतत विकास पर पहला सम्मेलन था, ठीक है। यह भी याद रखिएगा, सतत विकास पर पहला सम्मेलन था, यह भी एक इंपॉर्टेंट बात है। और इसके बाद क्या जारी किया गया था? एजेंडा 21। एजेंडा 21 का मतलब, एजेंडा 21 का मतलब है कि 21वीं सदी में, कौन सी सदी में? 21वीं सदी में किस एजेंडे पर चलकर चीजों को मैनेज किया जाए। डी नहीं होगा, डी क्यों होगा? डी में क्या है? इनमें से कोई नहीं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन ठीक तो है, क्या समस्या है, है ना? ये थोड़ा ना कह रहा है कि पर्यावरण पर पहला सम्मेलन कब हुआ था। पर्यावरण पर पहला सम्मेलन तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, वो एकदम ठीक बात है, ठीक है भाई मुकेश। चलो आगे देखा जाए। हाँ, तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन एकदम ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। ये बताओ जरा फटाफट तो। हाँ, हरित गृह प्रभाव, हरित गृह प्रभाव का मतलब ग्लोबल वार्मिंग की बात हो रही है। अच्छा याद करो, ठीक है भैया। हाँ देखो, जो ग्लोबल वार्मिंग है सर्वाधिक जिम्मेदार, इसके लिए सर्वाधिक जिम्मेदार गैस कौन सी है भाई? सर्वाधिक जिम्मेदार गैस कौन सी है बताओ? सर्वाधिक जिम्मेदार गैस मैंने बताया कि पहले नंबर पर कार्बन डाइऑक्साइड है और दूसरे नंबर पर कौन सी है? आ, दूसरे नंबर पर मीथेन है, दूसरे नंबर पर मीथेन है। यह सवाल कई बार पूछा जाता है कि हरित गृह प्रभाव, हरित गृह प्रभाव के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार गैस कार्बन डाइऑक्साइड और फिर उसके बाद मीथेन, ठीक है, एकदम याद रहेगा ना भाई। चलो भैया ललित, आफरीन बताओ भाई। अरे वाह, शानदार विषय, बहुत बढ़िया भाई ज्योति। बताओ भाई हिमांशु, वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है?
वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तो देखो वायु में जब ध्वनि का वेग होता है वो तापमान के बढ़ने के साथ क्या होता है, घटता है। ठीक है भैया, एकदम याद रखना है, सीधा सीधा। चलो ये बताओ, वैसे जहां तक ध्वनि के वेग की बात है, ध्वनि का वेग, ध्वनि गति नहीं कर सकती, ध्वनि निर्वात में गति नहीं कर सकती, ठीक है, निर्वात में गति नहीं कर सकती, ये भी पूछा जाता है, गति नहीं कर सकती। अच्छा, चूंकि ध्वनि जो है, जो ध्वनि जो है वो निर्वात में गति नहीं कर सकती, वैक्यूम में ध्वनि गति नहीं कर सकती, इसी वजह से चंद्रमा पर है ना वायुमंडल नहीं है, इसलिए दो लोग एक दूसरे की बात को नहीं सुन सकते। बिल्कुल भाई प्रिंसी, ठीक है। चलो आगे देखा जाए, जबकि निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है, निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है, है ना। अड़तीस का ए और बी दोनों होगा, कहाँ है भैया? अड़तीस में ऐसा क्या है, तापमान के घटने से, तापमान के बढ़ने से घटती है, ठीक है, तापमान जब बढ़ता है तो वो घट जाती है, तापमान जब घटता है तो बढ़ती है। अच्छा हाँ, तो इस हिसाब से ए और बी दोनों होना चाहिए, क्योंकि अगर तापमान बढ़ रहा है तो ध्वनि का वेग क्या होता है, घट जाता है, तो अगर तापमान क्या हो जाएगा, घट जाएगा तो बढ़ जाता है। हाँ एकदम ठीक बात है। चलो ये बताओ, मोती मुख्य रूप से किसका बना होता है भैया? मोती मुख्य रूप से किसका बना होता है? ये बढ़िया सवाल है, है ना। अच्छा, कैल्शियम ऑक्सलेट भी एक ऑप्शन में दिया है, याद करिए ये क्या होती है, मानव गुर्दे में जो पथरी बनती है ना, मानव गुर्दे में, मानव गुर्दे में जो पथरी बनती है वो कैल्शियम ऑक्सलेट होती है, ठीक है। अच्छा ये भी बहुत बार पूछा गया है कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो राइट आंसर यहां पर क्या है, लेकिन कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट को सी ए सी ओ थ्री कहते हैं, C A C three C O three और क्या होता है, चूना पत्थर का भी तो यही फॉर्मूला होता है, चूना पत्थर का भी तो यही फॉर्मूला होता है, होता है कि नहीं होता है चूना पत्थर का? और याद करिए जो गांव गिराव में जो कंकड़ होती हैं, जो कंकड़ होते हैं वो भी तो यही होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट। और याद करिए जो अंडे का छिलका होता है, अंडे का छिलका जो होता है वो भी तो इसी का बना होता है, अंडे का छिलका नहीं, अंडे का छिलका भी तो इसी कैल्शियम कार्बोनेट का होता है। और याद करिए जो मूंगा का खोल होता है, मूंगे का जो खोल होता है, मूंगा क्या है, तो मूंगा जो आ, समंदर में पाया जाने वाला एक समुद्री जीव नहीं है, समुद्री जीव नहीं है मूंगा, तो मूंगे का जो खोल होता है वो भी इसी का बना होता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट कई जगह पर आप देखेंगे तो काम आएगा, ठीक है, तो याद रखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। हाँ, और बिल्कुल आप याद रखिएगा कि अगर किसी प्रकार का डाउट है, किसी प्रकार का आपको क्वेश्चन है, तो आप यहां पर टेलीग्राम पर आप हमसे बात कर सकते हैं, बिल्कुल मतलब है ना, यहां पर आप अपने सवाल रख सकते हैं। लेकिन यहां पर आप जो भी पूछिएगा रात में, है ना, रात में 11 पीएम के आसपास, ठीक है, 11 पीएम के आसपास कोशिश करिएगा 11 बजे के आसपास ही पूछे, या एटलीस्ट 10 बजे के बाद, ठीक है भैया। हाँ भाई प्रिंसी, अरे तो क्या उसको किलो में बेचोगे, गन्ना किलो में बिकता है क्या, इसीलिए उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं आता, और भी कई कारण है, लेकिन क्या करोगे, आपको पीसीएस में लिखना है क्या कि न्यूनतम समर्थन मूल्य क्यों नहीं होता है, है? क्या करना है बताओ। चलो तो यहां पर आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। चलिए, कह रहे हैं, बता रहे हैं कि वहीं पूछना, लेकिन फिर भी यहीं पूछ रहा हूं। हाँ भैया, हाँ ठीक है, चलिए भाई फटाफट बताइए। तो सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। देखो बमरौली तो प्रयागराज वाला है, आप जानते हैं, ठीक है भैया। चकेरी कानपुर वाला है ना, बिल्कुल। तो ए को चार से मिला दिया, ए को चार से मिला दिया तो ये हो गया भैया। और बी को मिलाएंगे तीन से, तो बी को तीन से मिलाएंगे, हाँ एकदम ठीक है, है ना। बाकी अच्छा अगर आप देखेंगे एक बात मैं यहां पर और बताना चाहूंगा, जरा इस चीज का गौर करिएगा, वो ये कि ये जो प्रयागराज वाला है इसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिलने वाला है, ठीक है। ये जो प्रयागराज का है ना एयरपोर्ट है, इसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिलने वाला है। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि भैया कहां पर नवाबगंज, नवाबगंज में नया बनने का प्रस्ताव है। नवाबगंज कहां पर है, तो नवाबगंज कहां पर मिलेगा, उन्नाव में मिलेगा ना नवाबगंज, हाँ नवाबगंज उन्नाव, उन्नाव में नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने का प्रस्ताव है और प्रयागराज वाले को इंटरनेशनल एयरपोर्ट में कन्वर्ट करने का है ना आ, भाई मतलब एक तरह से प्रस्ताव भेजा गया है, ठीक है भैया। चलो ये बताओ भैया। अच्छा भैया रियांश ठीक है, प्रयास करेंगे, नहीं डेली नहीं हो सकती लेकिन टेंशन मत लो, एग्जाम के पहले कंप्लीट करा देंगे। ये बताओ जरा, सोनभद्र में निम्नलिखित धातुओं में से कौन पाई जाती है, सही कूट का चयन करके आपको बताना है। तो चलो जरा फटाफट बता डालो तो कि कौन सी धातु पाई जाती है। तो देखो भैया आ अच्छा सोनभद्र में आपको यूरेनियम नहीं मिलेगा, यूरेनियम केवल ललितपुर में ही मिलता है। यूरेनियम कहां मिलता है, ललितपुर में। तो तो भैया एक को हटा दो, तो एक यहां पर इसको हटा दो, ये भी हटा दो, ये भी हटा दो, तो बचा क्या, एलिमिनेशन मेथड से कर लो, क्या समस्या है, एलिमिनेशन मेथड से कर लो, ठीक है। चलो उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई कब होती है, खरीफ फसल की बुआई, अरे ये तो बता लोगे, हर कोई यहाँ किसान का बेटा है या बेटी है तो इतना तो बता ही लेगा, खरीफ की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल, इतना तो आप बता ही लोगे आराम से, क्यों नहीं बता लोगे, बताओ जरा। तो तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जून जुलाई के दौरान बोई जाती है। यहां आप देखिए खरीफ की फसल दिख रहा है, जून जुलाई में बोई जाती है, अक्टूबर नवंबर में काटी जाती है। रबी की फसल कब बोई जाती है, कब काटी जाती है, जायद की फसल कब बोई जाती है, कब काटी जाती है, किस फसल के अंतर्गत कौन सी फसल आती है। आप चाहो एक स्क्रीनशॉट रख लो इसका भन्न से, ठीक है, और याद कर डालो। अगली क्लास रीजनिंग की है, तैयार रहो। उत्तर प्रदेश की पूर्व से पश्चिम लंबाई कितनी है भाई, चलो बताओ भाई, पारियल, अरुण, प्रवेश, प्रशांत, अनु, गौरव, शिवम, बताओ। तो भैया पश्चिम से पूरब कह रहा है, क्या कह रहा है, पश्चिम से पूरब, या पूरब से पश्चिम तो 650 है ना, और नॉर्थ टू साउथ पूछता तो क्या बताते, 240 बता देते, है कि नहीं। जैसे यहां पर देखिए ये क्या है, ये एकदम पश्चिम से देखो 650 किलोमीटर, कहां तक, एकदम पूरब तक, ठीक है, और एकदम उत्तर से एकदम दक्षिण तक कितना, 240 किलोमीटर, ठीक है। ये बताओ जरा, हाँ इसका भी आंसर सभी के पास होना चाहिए। अरे लाइक वाला बटन दबाना भूल गए क्या कई लोग, हमें लग रहा मोबाइल ऐसे रख दिया, बस क्वेश्चन देख के आनंद लिए जा रहे हैं। <laughs> अरे जागो, उठो, उंगलियां चलाओ यार, बैठे कहाँ हो, अरे ऐसे थोड़ा बहुत लिखते भी रहो, कॉपी पेन चलाते रहो। हाँ हाँ, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है भाई साहब, कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन बता रहा है? अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हाँ बहुत बढ़िया, सी गलत है। अरे वाह, एकदम सही पकड़े। अरे बीरबल भैया मध्य प्रदेश की सीधी में है ना, सीधी नाम की एक स्थान था, क्या नाम था? सीधी नाम का एक स्थान था मध्य प्रदेश में, वहां इनका जन्म हुआ था। ठीक है भैया, कहां पर? सीधी, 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 हाँ बीरबल। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसका जनघनत्व सर्वाधिक है? जो भाई देखो, ललितपुर का सबसे कम है, न्यूनतम कहां का है? ललितपुर का है। ललितपुर का क्या है? ललितपुर का न्यूनतम है, तो मिनिमम जो है वो ललितपुर का है, अधिकतम कहां का है? गाजियाबाद का, जिला गाजियाबाद। क्यों भाई टिंकू, बहुत बढ़िया। हाँ, गाजियाबाद जो कि हिंडन नदी के किनारे है। जनगणना 2021 का थीम क्या है भाई? 2011 वाला थीम क्या था? 2011 में तो ये था, ठीक है, आवर सेंसस आवर फ्यूचर, 2011 में ये वाला थीम था ना, ठीक है। हाँ, मृत्युंजय नारायण जो है क्या है भाई? जनगणना आयुक्त हैं, तो जन भागीदारी से जन कल्याण, जन, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, जन भागीदारी से जन कल्याण। ये भी बताओ कौन सा रेलवे क्षेत्र देश का पहला पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे क्षेत्र बन गया है? आप पहला बताइए, मैं आपको पांचवा बताता हूं। पांचवा कौन सा है? पांचवा है उत्तर मध्य रेलवे, और उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय क्या है? प्रयागराज है। उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय क्या है? प्रयागराज उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय है। और इसका राइट आंसर क्या है? पश्चिम मध्य रेलवे, जिसका मुख्यालय कहां पर है? जबलपुर में है। क्या है? जबलपुर में है। और याद करिए रेलवे के 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य क्या है? 100% विद्युतीकरण का जो लक्ष्य है वो कब तक का है? भाई देखो, एक केवल ब्रॉड गेज की बात करते हैं, केवल ब्रॉड गेज की बात करते हैं तो 2023 का मतलब इसी साल का लक्ष्य है, और पूरे रेलवे की बात करते हैं, पूरे रेलवे का तो 2024 है। ठीक है, तो 2024 तक पूरे रेलवे के विद्युतीकरण का टारगेट भारत सरकार का है। ठीक है भाई अनु, चलो भाई पारियल ये बताओ, नया नाम पुराना नाम बता लोगे? नेताजी एक्सप्रेस हावड़ा कालका मेल का बदला हुआ नाम है, अटल सुरंग रोहतांग सुरंग का बदला हुआ नाम है, शहीद द्वीप हैवलाक द्वीप का बदला हुआ नाम है क्या? वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन 18 का बदला हुआ नाम है क्या? ठीक है भैया, अच्छा अच्छा, ओहो हो, देखिए क्या है कि बीरबल को लेकर थोड़ा सा, बीरबल देखो क्या है कि बीरबल को लेकर थोड़ा सा जो है कंफ्यूजन की स्थिति कहीं कहीं बनी रहती है। तो बीरबल, अच्छा बीरबल का जन्म कहां हुआ था जरा सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, जो भी लोग लाइव है मैं देखना चाहता हूं। क्या भैया बीरबल, बीरबल का जन्म, हाँ चलिए वोटिंग करा ली जाए, ऑनलाइन वोटिंग करा ली जाए कि बीरबल का जन्म कहां हुआ था भैया। चलो जरा फटाफट बता दो तो। हाँ एकदम सभी लोगों के आंसर आ जाने चाहिए। किसके किसके पास आंसर है? पक्का कपिल, कपिल की कालपी, ठीक है चलिए। तो इसको जो है देखिए है क्या, दरअसल में अगर आप देखेंगे तो ज्यादातर बहुत सारे जगहों पे बीरबल के जन्म को सीधी मध्य प्रदेश बताया गया है और बहुत सारे जगहों पर कालपी बताया गया है, ठीक है। और अगर आप देखेंगे तो ठीक है, चलिए कालपी, कालपी भी है ना हम कंसीडर कर रहे हैं, इसको एक बार हम चेक करके आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर देंगे।
लेकिन जहां तक मुझे याद आ रहा है उत्तर प्रदेश में जब भी पेपर, उत्तर प्रदेश में जब भी क्वेश्चन आया है कि बीरबल का जन्म कहां हुआ था, ज्यादातर कालपी ही आंसर माना गया है। ठीक है भैया, ज्यादातर कालपी ही आंसर माना गया जब भी उत्तर प्रदेश में पेपर में क्वेश्चन आया है। तो उत्तर प्रदेश का कोई पेपर आप दे रहे हैं तो बिल्कुल आप कालपी ही आंसर मानिए। ठीक है, बाकी सीधी मध्य प्रदेश आप देखेंगे तो ज्यादातर जो वेबसाइट्स हैं, ज्यादातर जो वेबसाइट है वहां पर आपको क्या लिखा मिलता है, सीधी मध्य प्रदेश लिखा मिलता है। ठीक है, इसका राइट आंसर शहीद द्वीप है। दरअसल में शहीद द्वीप किसका बदला हुआ नाम है, तो ये नील द्वीप का बदला हुआ नाम है। ठीक है, अगर रॉस द्वीप की बात करें तो उसका बदला हुआ नाम सुभाष चंद्र बोस द्वीप है। हैवलाक द्वीप का बदला हुआ नाम क्या है, स्वराज द्वीप है। ठीक है भैया, अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये सारे के सारे द्वीप हैं कहां दोस्त, ये सारे के सारे द्वीप अंडमान निकोबार में है। कहां पर है ये सारे के सारे द्वीप, ये सारे के सारे द्वीप अंडमान निकोबार में है। ठीक है, एक जिला एक शिल्प अभियान किसका है दोस्त? हाँ भैया, हाँ कालपी जालौन, बिल्कुल। हाँ अच्छा, बीरबल और गौस मोहम्मद का मकबरा, अच्छा बहुत बढ़िया। तानसेन का मकबरा ग्वालियर में। ठीक है, चलिए, एक जिला एक शिल्प अभियान किसका है पता है? ये दरअसल में ये मध्य प्रदेश का है। किसका है? मध्य प्रदेश का है। हाँ, अगर एक जिला एक उत्पाद कहता तो ये उत्तर प्रदेश का होता। ये एक जिला एक उत्पाद बोलता तब कहां का होता? उत्तर प्रदेश का होता। समझ रहे हैं ना, एक जिला एक उत्पाद बोलता तो उत्तर प्रदेश का होता, एक जिला दो उत्पाद बोलता तो उत्तराखंड का होता, एक ब्लॉक एक उत्पाद बोलता है ना, एक ब्लॉक एक उत्पाद बोलता तो हरियाणा का होता। ठीक है, हाँ, यूपी का एक जिला एक उत्पाद है तो उत्तराखंड ने एक जिला दो उत्पाद कर दिया। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संविधान द्वारा प्रदत्त राज्य सूची में नहीं है? तो इसमें से कौन सा राज्य सूची में नहीं है भाई? बीमा राज्य सूची में नहीं है। वैसे राज्य सूची में कितने विषय हैं? इकसठ विषय है, पहले पैंसठ विषय हुआ करते थे। ठीक है, बाकी जो है ये तीनों राज्य सूची में है। ठीक है, अच्छा, बाकी आप जानते ही हैं कि।